नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं रेलवे से कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं, जो कि रेलवे से अप्रेंटिसशिप से वैकेंसी निकल कर आ रही है दोस्तों, जो कि दोस्तों बनारस रेल इंजन कारखाना से हैं ये अप्रेंटिस। और इसके बारे में हम बात करेंगे कि आप इसमें कब तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और कौन-कौन से लोग इसमें फॉर्म अप्लाई करेंगे और किसके लिए कितनी-कितनी सीटें दी हुई हैं, सभी के लिए हम बात करेंगे दोस्तों। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। अगर जानकारी अच्छी लगे, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों इसका फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो गया है। आप इसमें जो अप्लाई डेट है वो आपकी 26/4/2022 यानी 26 तारीख तक अप्रैल में आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं दोस्तों, जो कि चार बज के पैंतालीस मिनट तक ओपन रहेंगे लिंक। ऑनलाइन दस्तावेजों के अपलोडिंग करने की जो अंतिम तिथि है दोस्तों 28/4/2022। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और इसमें कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये अप्रेंटिस की वैकेंसी है जो कि रेलवे की है। इसमें आईटीआई वाले के लिए 300 पोस्ट हैं और बिना आईटीआई वालों के लिए 74 पोस्टें हैं। चलिए हम एक एक करके सभी के बारे में बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आईटीआई वालों का जो पोस्ट दिया हुआ है वो फिटर में एससी के लिए 16 पोस्टें, एसटी के लिए 8, ओबीसी के लिए 19 मतलब उनतीस, उनतीस सीटें और ईडब्ल्यूएस के लिए 11 और जनरल यूआर के लिए 43 सीटें हैं, जो कि पूरा योग करके 107 सीटें हो जाती हैं। कारपेंटर के लिए दोस्तों यहाँ एससी और एसटी की कोई सीटें नहीं हैं, ओबीसी की एक सीट दी हुई है और ईडब्ल्यूएस की भी सीट नहीं है, सामान्य की 2 सीटें हैं, इनकी टोटल सीटें 3 हैं दोस्तों। पेंटर की जो दोस्तों सीटें हैं वो एससी की 1 है, एसटी की 1 है और ओबीसी की 2 है, ईडब्ल्यूएस की दोस्तों 1 है और जनरल की 2 है, इनकी कुल सीटें 7 है दोस्तों। मशीनिस्ट की दोस्तों एसटी की मतलब एससी की 10 और एसटी की 5, ओबीसी की 18 और ईडब्ल्यूएस की 7, सामान्य की यानी जनरल की 27, टोटल मिलाकर 67 सीटें हैं दोस्तों।
वेल्डर की सात पोस्टें हैं एससी में और एसटी में तीन दोस्तों, और ओबीसी में बारह, ईडब्ल्यूएस में चार, सामान्य यानी जनरल में उन्नीस, टोटल पोस्टें पैंतालीस। इलेक्ट्रीशियन में इसी तरह बात करें तो एससी की ग्यारह, एसटी की पाँच, ओबीसी की उन्नीस, ईडब्ल्यूएस की सात, जनरल की उनतीस, टोटल पोस्टें इकहत्तर हैं दोस्तों। इसी तरह इनकी पूरी टोटल पोस्ट मिलाकर तीन सौ पोस्ट हो जाती हैं और चौहत्तर पोस्ट दोस्तों जो हैं वो बिना आईटीआई वालों के लिए भी रखी गई हैं। आप इसमें पोस्टों की संख्या बिना आईटीआई वालों देख लेना। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। और इनके अलावा जो फिजिकल हैंडीकैप होते हैं उनके लिए भी कुछ पोस्टें रखी गई हैं, जो कि उनके लिए तीन परसेंट कुल पोस्टों की संख्या का तीन परसेंट छूट दिया गया है। आईटीआई वालों के लिए नौ पोस्टें और बिना आईटीआई वालों के लिए दो पोस्टें आरक्षित हैं, जो उनके मूल समुदाय यानी जनरल यानी यूआर, एससी, एसटी, ओबीसी में ही दिया जाएगा, यानी उनका जो कैटेगरी है उसी में से आ, उनकी सीटें अलॉट होंगी दोस्तों। और दोस्तों आगे बात करें हम, इसमें जो है दोस्तों छूट है एससी, एसटी और ओबीसी के लिए जो आरक्षण इसमें मिलेगा वो सात दो दो हज़ार उन्नीस के अनुसार जो आरक्षण नियम आया था उसके अनुसार एससी को पंद्रह परसेंट और एसटी को साढ़े सात परसेंट और ओबीसी को सत्ताईस परसेंट, ईडब्ल्यूएस जो कि टेन परसेंट इनका आरक्षण है दोस्तों। इनकी इन, इनकी इतनी इतनी सीटें इसी के हिसाब से दी गई हैं। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। दोस्तों आपकी जो आईटीआई है वो एनसीवीटी या एससीवीटी कोई भी चलेगा। और दोस्तों अंक पत्र अथवा प्रमाण पत्र संलग्न अधिसूचना जारी होने की तिथि के पूर्व यानी छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस तक अवश्य होना चाहिए। यानी जो आपका आईटीआई सर्टिफिकेट है छब्बीस तारीख इसके ऑनलाइन डेट के पहले का होना चाहिए, तभी इसमें मान्य होगा, नहीं तो मान्य नहीं होगा। आवेदकों की आयु सीमा जो है गणना गणना जो की जाएगी अंतिम तिथि छब्बीस जीरो चार दो हज़ार बाईस यानी छब्बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस के अनुसार की जाएगी दोस्तों। नॉन आईटीआई के यानी बिना जो आईटीआई के हैं उनकी जो उम्मीदवार हैं उनकी पंद्रह वर्ष की आयु पूरी कर ली हो तथा वे बाईस वर्ष से अधिक ना हो, यानी पंद्रह वर्ष वाले पंद्रह वर्ष से अधिक है तो भर सकते हैं पंद्रह वर्ष तक, और बाईस बाईस वर्ष से ज़्यादा हो गए यानी तेईस साल हो गए हैं तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं।
आईटीआई वालों का दोस्तों ये भी पंद्रह वर्ष तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और चौबीस साल से ज़्यादा हो गए तो वो भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और वेल्डर ट्रेड कारपेंटर के अभ्यर्थियों के लिए सीमा आयु सीमा में जो पंद्रह से बाईस वर्ष की ही होगी। और दोस्तों आगे बात करें तो दिव्यांग के लिए जो आयु में मतलब छूट दी जाएगी दोस्तों, सभी के लिए छूट है, जो कि अनुसूचित जाति के लिए पाँच वर्ष की छूट और अन्य पिछड़ा के लिए यानी ओबीसी के लिए तीन वर्ष की छूट, दिव्यांग के लिए जो जनरल के लिए मतलब फिजिकल हैंडीकैप है वो जो जनरल में है उन्हें दस साल की और एससी एसटी जो पंद्रह साल की, ओबीसी तेरह साल की छूट दी जाएगी। एक सर्विसमैन जिन्होंने अनुप्रमाणक के प्रतीक्षा बलों में प्रदान की गई सेवा काल की योग तीन वर्ष हो हो जो पश्चात कम से कम छः महीने का लगातार दस वर्ष से अधिक ना हो की सेवा किया हो, यानी दोस्तों एक सर्विसमैन के लिए भी छूट यहाँ पर दी गई है। दोस्तों जो विकलांग हैं उनके लिए दोस्तों यहाँ पर कुछ दिया गया है। दोस्तों लोकोमोटर डिजिबल लोकोमोटर और सेरेब्रल पल्सी यानी ओ एच वालों इस इस कोटि के अभ्यर्थी के हड्डियों जोड़ो अथवा ये तो आप पढ़ लेना सभी लोग, मतलब जो दिया है फिजिकल हैंडीकैप फिट, फिटर में जो दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं वो एक तरफ का निचला अंग आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त हो यानी लोअर लिम्ब विकलांग है जो। और कारपेंटर में एक हाथ की तीन उंगली और पैर के बिना भी वो अप्लाई कर सकते हैं, मतलब पैर नहीं है फिर भी अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। पेंटर में दोस्तों ऊपरी और निचले आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त यानी जो बिल्कुल विकलांग है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। ये तो आप देख लेना दोस्तों, आगे चलते हैं। बाकी तो सभी हो गया दोस्तों। चलिए अगर आप इसमें इसमें अप्लाई कर करना चाहते हैं तो इसमें आप ज़रूर अप्लाई करें दोस्तों। इसकी शुल्क जो दोस्तों है जनरल के लिए सौ रुपये है, बाकी ओबीसी के लिए सौ रुपये है, बाकी एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट है उन्हें कोई फीस इसमें नहीं देना होगा। चल दोस्तों ये रहा, अगर जानकारी अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलें नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय।